तो बाइलोग दूर दूर तक अभी कोई मूवीज नहीं आ रही है इसलिए मैं लेके आज काउंट आफ फाइव हिंदी वेब सीरीज बिता इमडी भी रेटिंग इस लिष्ट में सिर्फ वो ही वेब सीरीज है जो मुझको पर्सनली पसंद आई है तो बिनाखिश देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और जानते हैं वो कौनसी वेब सीरीज है तो कहाने में एक खून हुआ है पुलस एसी खूनी के तरास में सिर्फ दो लोगों क जो की इक टीचर है अंद दूसरा है ये बंदा जिसका नाम सोनु है जो की एक सिम्पल बंदा है सोनु और उस मर्डर को जोड़ती है इक चीज की सोनु ने जहां से खाना ओडर किया था भई है।ा से बिल्कुल सेम टैम पर एक और आदमी ने खाना ओर्डर किया जिसका हाली में second season भी आ चुका है Sunflower season 2 के नाम से तो इसका दूसरा season इतना खास पसंद नहीं आया मुझको जितना की पहले वाला था तो बात करने इस movie के MDV rating के बारे में तो इस series के MDV rating है 724 की and आपको murder, mystery और simplicity जैसे movies देखना पसंद है तो आप इस web series को देख सकते हो जो कि G5 पर available है नमबर 4 पर एक killer soup तो 2017 में एक case आया था स्वाथी case के नाम से Google पर search करोगे तो मिल जाएगा जिसमें एक स्वाथी नाम की lady है जिसने अपने पती का खून कर दिया था और वो पकड़ी गई तो सिर्फ एक mutton soup की बज़े से तो ये series इसी case पर based है तो कहाने है एक स्वाथी नाम की lady की जो कि एक perry unpopational cook है जिसके हाथ में जरासा भी स्वाथ नहीं है लेकिन फिर भी वो अपना खुद का restaurant खोलना चाहती है लेकिन उसको उसकी estimate का कोई support नहीं मिलता पहली बार मज़को कोकना में और मनोज बादपाई की chemistry स्कीन पर काफी जबर्दस लगी web series को 6.3 की mdv rating मिली है तो अगर आप एक अच्छी murder mystery web series देखना चाहते हो तो आप इस series को बिल्कुल भी miss मत करना नमबर 3 पर है संजे लीला बंसाली की डायक्षन में बनी हीरा मंडी web series बात करने series की plot के बार में तो कानी में 3 points हमको दिखाए गए है पहला point हमको दिखाए गए है वो है independent से पहले का तो तब लाओर में एक हीरा मंडी नाम की जगे famous थी जहांकि तबाइफ नवाबों को खुस करने का काम करती थी अपने हुनर से नाच गाने से और दूसरा point है series का जोकी है आजादी कि कैसे तबाइफ को भी आजादी चाहिए और तीसरा point है मोहबत और प्यार तो इन तीनो points को blend करके संजे लीला बंसारी ने एक सो बनाया है जिसका नाम है हीरा मंडी हां माना कि series आपको बीच में थोड़ी सी stretch ही लगने लगती है लेकिन जो मज़ा इस series के end में आता है वो लाजवाब है तो इस series को और काम तमाम है इसकी कोई दवा नहीं आटक नहीं हो पार है नमबर टू पर है दा रेलवे में तो चार एपिसोड की ये mini series बेश्ट है एक real life incident पर तो वो पाल में 2 सम्मर 1984 को railway station पर एक जहरीली guest लीग हुई थी इसकी बाज़े से 3800 people की इमिजेटली देहत हो गई तो कहानी है उन बरकर्स की जिनोंने लोगों की मदद की उनको बचाने में सीरीस से कास्टिंग काफी दगड़ी है आर मादबन, केके मेरन, देवेंदू सर्मा और बाबिल खान इस series के लेड रोल एक्टर्स हैं और इनके एक्टिंग आउट्स्टेंटिंग है सीरीस का अगर एक एपिसोड आपने स्टार्ट कर लिया तो आप इस series को पूरा कदम करके ही छोड़ोगे पूरी series में टेंसन का मावल बना रहता है इस च्छिल आपको पता होने के बाबजूद कि एनमे क्या होने बाला है फिर भी आप movie को पूरा देखना पसंद करोगे movie का presentation कुछ ऐसा है कि आप इस movie को बिल्कुल भी skip नहीं करना चाहोगे एंड जो real life images का इनों ने use किया है वो आपको goose bumps की साजाद emotionally connect भी कर देंगी तो ये series में उसको outstanding लगी तो 8.5 की mdv rating के साथ ये web series कमाल की है एंड आप इस web series को miss मत करना तो हमारे इस list के number one पर है murder in my ये series एक novel book पर based है जिसका नाम है Jerry Pinto तो बात करें इस series की तो एक railway station की toilet के अंदर murders हो रहे हैं तो simple सी बात ये है कि महीं में station पर back to back murders हो रहे हैं और killer बहुती legit तरीके से इन murders को अंजाम दे रहा है और सबुत के नाम पर कुछ नहीं छोड़ता और जो चीज़ों police को evidence की रूप में मिलती है वो police का दिमाग और roll जा देती है तो कौन है ये killer ये जानने के लिए आपको इस web series को देखना पड़ेगा कानी full twist and turn से भड़ी पड़ी है plus में social messages भी आपको देखने को मिल जाता है 11.6 की mdv rating के साथ number one पर murder in mind तो आप एक अच्छी crime thriller suspense movie देखना चाहते हो तो आप इस web series को भूल कर भी miss मत करना तो आपको इन web series में से कौन सी web series अच्छी लगी देखने के बाद जरूर बताना एंड ऐसी वीडियो बनाने में काफी ज्यादा मेर्त और सर लगती है तो वीडियो को लाइक चेल को करें सब्सक्राइम बिलते किसी नेक्ष्ट वीडियो में